दिस्पाइट, दिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, हम इसकी कुछ एक्जेम्पल्स लेते हैं सेंटेंसेज में, दिस्पाइट वन इस, I love my friend despite his faults, मैं अपने दोस से प्यार करता हूँ, बावजूद इसके के उसमें गल्तियां हैं, उसमें खराबियां हैं, नेक्स्ट वन इस, despite the bad weather, we enjoyed lot, बावजूद खराब मौसम के, हमने लुट्व उठाया, ये इसकी second example है, के दिस्पाइट को किस तरह sentences में यूज कर सकते हैं, आगे हम देखते हैं, इसकी third example, थर्ड वन इस, despite the hot day, he is working hard, बावजूद मौसम के गरम होने के, वो मेनत कर रहा हैं, for more videos kindly subscribe my channel EZI English, thank you so much for watching this video